जैन धर्म अनुयायी राष्ट्रसंत ललित प्रभुजी महाराज के सावनेर नगर में आगमन पर सभी समाज बंधुओं ने उनका भव्य स्वागत किया। इस अवसर पर ललित प्रभुजी महाराज ने कहा कि अच्छे व्यक्तित्व की निशानी है सकारात्मक सोच, मधुर वाणी, विनम्र व्यवहार, उदार दिल और समय व वचन का पाबंद। उन्होंने कहा कि स्वयं को सदा मुस्कुराते हुए और सकारात्मक रखिए। मुस्कान से जहां आपका दूसरों पर सीधा पॉजिटिव असर पड़ेगा, वहीं सकारात्मक व्यवहार से आप सीधा दूसरों के दिल में उतर जाएंगे। किसी का सुंदर चेहरा केवल दो दिन याद रहता है, पर आपके द्वारा किया गया मधुर व्यवहार आपको चीर स्थायी बना देता है। हम जीवन में जितना महत्व अपने भेष को दे, उतना ही अपनी भाषा को भी दे। व्यक्ति की भाषा ही उसके जीवन को परिभाषित करती है। जिन्हें बोलना आता है उनकी मिर्ची भी बिक जाती है। बोली में मिठास और अदब ना हो तो मिठाई भी पड़ी की पड़ी रह जाती है। संत ललित प्रभु जी शुक्रवार को मेन रोड स्थित संघवी आवास जैन देरासर में श्रद्धालु भाई बहनों को संबोधन दे रहे थे। उन्होंने कहा कि जीवन की गाड़ी में विनम्रता का ग्रीस लगाइए। हर सुबह घर के बड़े बुजुर्गों के चरण स्पर्श का सौभाग्य प्राप्त कीजिए और विनम्रता से पेश आइए। आपको उनके आशीष, आत्मीय भाव और सहयोग तीनों प्राप्त होंगे। उन्होंने कहा कि मौलिकता में विश्वास रखिए, औरों से प्रेरणा लीजिए, पर औरों की नकल करके स्वयं को मनुष्य से बंदर मत बनाइए। याद रखिए, नकल करके आज तो कोई महान नहीं बन सका। उन्होंने कहा कि अच्छे व्यक्तित्व के लिए मैत्री भाव रखें। मित्रता जीवन में माधुर्य खोलती है। हम नए मित्र अवश्य बनाएं, पर पुराने मित्रों को ना भूलें। नए मित्र अगर चांदी है तो पुराने मित्र सोना। मित्रों से प्रेम करने का मतलब ये नहीं कि आप अपने भाइयों की उपेक्षा करें। माना मित्र हीरे की तरह है और भाई सोने की तरह। हीरे की कमी है तो वह एक बार टूट गया तो फिर नहीं जुड़ेगा, पर सोना टूट गया तो भी उसे फिर से सादे सीधे तौर पर जोड़ा जा सकता है। किसी के द्वारा अपमान किए जाने पर महज मुस्कुरा दीजिए, उसे अपनी ओर से वह दीजिए जो आप अपने निर्मल हृदय से अच्छे से अच्छा दे सकते हैं। जब भी किसी से मिले उन्हें कुछ न कुछ अवश्य देते रहे, फिर चाहे वो धन हो, उपहार हो, प्रेम हो अथवा उनकी प्रशंसा। डॉक्टर मुनि शांतिप्रिय सागर ने कहा कि सूर्योदय से पूर्व जागने की आदत डालिए। सुबह जल्दी जागने वाले महानुभाव उगते हुए भाग्य के सूर्य का दर्शन करते हैं, जबकि विलंब से उठने वाले हमेशा डूबते हुए सूरज का ही दीदार करते हैं। सुबह साढ़े पाँच बजे उठना और रात को साढ़े दस बजे सोना आरोग्य, बुद्धि, धनार्जन और भाग्योदय के लिए पहला सार्थक कदम है। प्रतिदिन एक घंटा स्वास्थ्य के लिए प्रदान कीजिए। शारीरिक स्फूर्ति के लिए 20 मिनट गति के साथ टहलिए। प्राण ऊर्जा बढ़ाने के लिए 20 मिनट योग और प्राणायाम का अभ्यास कीजिए और मानसिक शांति तथा आध्यात्मिक चेतना के विकास के लिए 20 मिनट ध्यान कीजिए। आपको बता दें कि इससे पूर्व सावनेर पहुंचने पर संत प्रवर का श्रद्धालु भाई बहनों द्वारा जयकारे लगाकर और अक्षत उछालकर बंधावना किया गया। इस अवसर पर मानमल जी जैन, विनोद जैन, प्रसन्न कुमार जैन, बबलू जैन, शैलेश जैन, दीपक झिंझुवाड़िया, दिलीप जैन, डॉक्टर अनुज जैन, पीयूष झिंझुवाड़िया सहित समस्त सकल जैन समुदाय प्रमुख रूप से उपस्थित था। INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।
Studio.